वाउट स्टेज़ थ्री आड़ इस गेटिंगे इन गूरू इन बात करेंगे कौन से बेसिक चैलेंगे उनकों से इडवांस चैलेंज नहीं कितने पॉइंट्स मिलेंगे आपको हाद चैलेंज कंप्लेट करना पर हम इन सब चीजों के बार में इस वीडियो बात करें तो हम आ और राइट इसमें से जैसे आप देख सकते हैं दो हैं बेशिक चालेंज बाखी चार है एडवांस चालेंज और आप इसे मिलेंगे और आप इसे मुल्टिपल नहीं कर सकते ऐगे अगे अगर तो आता है minimum distance जिसमें आपको इस पूरे 20 दिनों में total distance जो है 200 km का cover करना है अगर आप वो कर लेते हैं तो आपको 100 points मिलेंगे basic type of challenge जाए और इसे आप multiple times नहीं कर सकते हैं अब इसके बाद आता है go for it जिसमें आपको एक ride करनी है 100 km अब इसको आप दो तरीकों से कर सकते हैं जैसे हमने पहले भी बात करा था कि यहां तो हम इसे single ride में कर सकते हैं यहां फिर हम इसे चोटी चोटी जो distances हैं उसके multiple rides में कर सकते हैं अब multiple rides में अगर हमें करना है तो उसकी जैसे वो शर्थी जो conditions से जिसमें हमें जिसमें हमें जिव स्टार्ट और स्टॉप टाइम है बिट्विन इंडी मॉल्टिपल राइट्स वो मैक्सिम जो डिफरेंस है वो 30 मिनिट का होना चाहिए 30 मिनिट उससे जादा नहीं जो सारी राइट मुल्टिपल राइट जो है वो सेम डे पर ही स्टार्ट होना चाहिए और जितनी बार आप इसे कंप्लीट करेंगे आपको 200 पॉइंट्स मिलेंगे एडवांस चैलेंज है इसके बाद अगर हम देखे तो आता है डेस इंटो डिस्टेंस जिसमें आपको पा जिसमें हमें चार दिनों में 30 किलोमेटर की राइट करें यह भी एक एडवांस चैलेंज है 290 पॉइंट्स मिलेंगे अगर हम जितनी बार भी यह चैलेंज को कंप्लीट कर पाते हैं और इसे हम मल्टिपल ताइम्स कर सकते हैं क्योंकि एक एडवांस चैलेंज है जिसमें हमें 300 किलोमेटर्स इन 7 consecutive days करने है तो जो इसमें जैसे हमने अभी देखा था minimum distance में 200 किलोमेटर जो है मों 20 दिन में करने है इसमें क्या है हमें 300 किलोमेटर जो है वह एक वीक में लगातार जो है हमें वह कवर करना है total distance और और अगर हम यह कर लेते हैं तो 500 कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आप जितनी बार complete करेंगे आपको उतने extra points मिलते हैं all right and I hope आपके जो वीडियो है वह helpful लगे आपके काम आ सके और आपको informative लगे thank you for watching guys this is me a जप वाइस आवे साव ने हुआर्स है है है